Das Academy of Technology में आप लोगों का स्वागत है। हम जानते हैं मैक्सिमम स्टूडेंट को अलजेब्रा के क्वेश्चन से डर लगता है क्योंकि उन्हें फार्मूला याद नहीं रहता है। लेकिन अब डरने की बात नहीं है, आपको फार्मूला याद हो या ना हो, लेकिन क्वेश्चन सॉल्व ज़रूर हो जाएंगे। हम बीच-बीच में आप लोगों को अलजेब्रा का छोटा-छोटा वीडियो क्लिप देते रहेंगे। इसके लिए आप हमारे चैनल को subscribe करें और वीडियो के नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन upsc, CGL, CHSL और ntpc में देखने के लिए मिलता है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का बहुत ही आसान तरीका होता है। इसमें जो एलएचएस दिखाई दे रहा है इसमें कई टर्म होते हैं, जैसे यहाँ पे तीन टर्म है, यहाँ चार टर्म दे सकता है, पांच टर्म दे सकता है, छः टर्म्स दे सकता है, कुछ भी दे। और आरएचएस में एक संख्या दिया होगा, जैसे यहाँ वन दिया हुआ है, यहाँ वन दिया होगा, दो दिया होगा, या यानी वन टू थ्री कोई एक संख्या दिया रहेगा आरएचएस में। तो यहाँ हम क्या करेंगे, एलएचएस का नंबर ऑफ टर्म के साथ और आरएचएस में दिया हुआ नंबर, ये दोनों को ऐड करेंगे, हमारा आंसर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ टर्म कितना है, एक दो तीन, यानी नंबर ऑफ टर्म है तीन और आरएचएस एक, यानी टोटल कितना हुआ तीन और एक चार, यानी हमारा आंसर हो जाएगा चार। ठीक है, अब इसको हम प्रूफ करेंगे कि हम लोग जो इस तरह का रूल लगा रहे हैं ये रियल में उतना आंसर देता है या नहीं देता है। तो इसके लिए अब हम इसको प्रूफ करेंगे। ठीक है, प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हम क्वेश्चन को उतारते हैं। ए बटा one minus A plus B बटा one minus B plus C बटा वन माइनस सी बराबर वन। यहाँ पर क्वेश्चन में देखिए हमारा ए बी सी है और जो लाना है वहाँ वन वन वन, यानी ए बी सी को रिप्लेस करना है। तो इसको रिप्लेस करने के लिए हम जानते हैं कि अगर प्रत्येक टर्म में हम एक जोड़ दें, एक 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 अगर जोड़े तो हमारा यहाँ से ए बी सी हट के वन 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 में बदल जाएगा। जैसे देखिए ए वन माइनस ए, इसमें हम वन जोड़ दिए, फिर बी वन माइनस बी, इसमें भी वन जोड़ दिए, फिर सी वन माइनस सी, इसमें भी वन जोड़ दिए, यानी हम एल एच एस में कितना जोड़े, एक दो तीन, तो हमको आर एच एस बराबर करना होगा तो इसमें भी हमको तीन जोड़ना होगा और इसमें हम ये दोनों का लसा लेंगे तो हमारा आएगा वन माइनस ए, तो ये कट गया, आएगा ए।
ये वाला आ जाएगा वन माइनस ए प्लस इसी तरह वन माइनस बी लसा होगा इसमें, ये कट जाएगा आएगा बी, ये कितना हो जाएगा वन माइनस बी प्लस इसमें लसा लेंगे तो आएगा वन माइनस सी, ये कट जाएगा आएगा कितना सी प्लस ये कट जाएगा आएगा वन माइनस सी, और यहाँ पर हमारा आ गया फोर। यहाँ पर ए ए कट गया, बी बी कट गया, सी सी कट गया, तो हमारा आया one one minus A, one one minus B, one one minus C बराबर फोर, और इस तरह से हमारा आंसर कंप्लीट हो गया। ठीक है, अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस को और देखते हैं।
चलिए उसी प्रकार के कुछ एग्जाम्पल्स हम लिए हैं
और उसको हम सॉल्व करते हैं, लेकिन याद रखिए इन सभी क्वेश्चनों को मन में सॉल्व करना है। जैसे देखिए इस क्वेश्चन में टर्म कितना है, एक पहला टर्म, दूसरा टर्म, तीसरा टर्म और आर एच एस है थ्री, यानी तीन टर्म और आर एच एस तीन, यानी टोटल कितना हो गया सिक्स, यानी हमारा आंसर हो जाएगा सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो क्वेश्चन है इसमें नंबर ऑफ टर्म कितना है वन टू थ्री एंड फोर और आर एच एस एक, यानी एक दो तीन चार और एक पाँच, यानी हमारा आंसर हो जाएगा पाँच। इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितना है एक दो तीन चार पाँच और आर एच एस एक छः, यानी नंबर ऑफ टर्म फाइव और एक आर एच एस, यानी टोटल हो गया हमारा सिक्स, तो हमारा आंसर हो जाएगा सिक्स। इसी तरह इस प्रकार के क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, इस प्रकार के वीडियो को पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें। धन्यवाद।